भारत ने पहली बार इंसुलिल इंजेक्शन तक्मी की बारों में एक सम्मेल लंग किया गया मताड़े कि FIT एक अंतराश्टी संगतिन है जो मदुमें नियंतरन के लिए इंसुलिल इंजेक्शन की बारों में जानकाई देती है पूरे विश्चने भारत ऐसा छेटवा देश है जो इस संगतिन से जोढ रहा है ये संगतिन टेया डॅक्टिरों की सान भारत में शुरू किया जा रहा है इस संगतिन के उससे पूरे भारत में सभी डॉक्टर्स और नर्सों को इंसुलिल इंजेक्शन की बारे में जानकारिती जाएगी साथी जंपा को भी जागरू किया जाएगा इस मौके पार हमारे संवारादाओं ने कुछ डॉक्टर से इंसे इंत पनी के बारे में बात की जैसे कि हम जानते हैं भारत में मृत्व कोटी संख्या परण क्या कर सकता है on what would be dollar future plan दाइप्टीज की संख्या तो बहुत बढ़ ही रही है और डाइप्टीज की कॉंप्लिकेशन की संख्या भी बढ़ रही है तो इसका हम डाइप्टीज को प्रेवंट तो करी सकते हैं साथ में हम जो प्रेवंटेबल कॉंप्लिकेशन हैं उनको रोग सकते हैं एक जो हमाँ चीज करने चाहिए कि एंशुर करना चाहिए कि जिन लोगों को डाइप्टीज है वो इंसुलिन से ना दरें इंसुलिन को एकसेट करें इंसुलिन की सहेली है उनकी दुश्मन नहीं है जब वो इंसुलिन एकसेट कर लेते हैं तो इंसुलिन सही तरीके से लगाएं ताके इंसुलिन का सही असर आए तो इसके लिए insulin technique guidelines जो है वो बहुत important है अब हमें जो हम शेयर करना है वो ये करना है कि insulin technique guidelines इंडिया के हर एक doctor, हर एक nurse और हर एक person living with diabetes को जो diabetes के साथ जी रहे हैं उन तक हम ये recommendations पुचाएं इसमें किसे person to doctor and nurse ऐसी हैं जो कि अभी भी wrong techniques का use कर रहे हैं जिसके कासी patients है जिनकी जिसके रहे होता है कि कलो तरीके से use करने से बेकन लाइ डाइ ऐसा है तो किती percent है या क्या कहना चाहते है पिसके बारे में I think the percent I cannot exactly say that it could be a huge number I would say more than at least 70 percent of the doctors who are actually treating diabetes because we have had many endocamals in India that leaves a lot of general practitioners and family physicians who are actually treating diabetes and you cannot blame them also because there has not been any guideline till now as to how you teach your patients to inject insulin so the actual method of injecting insulin the proper method has not been maintained in most of our patients